अगर आपके पास realme Narzo 50 50 Pro कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप विजिट कैसे सेट कर सकते हैं अपने home screen पे या रिमूव कर सकते हैं। विजिट ये होते हैं जैसे कि आपका ये google search bar है, ये भी एक तरह का विजिट है। अगर यहाँ से रिमूव हो गया है या फिर ये आपका डेट और टाइम यहाँ से विजिट है, ये भी रिमूव हो गया है, तो ये चीज़ें आप कैसे सेट कर सकते हैं। तो इसकी सेटिंग करने के लिए आप स्क्रीन पर टच करके रखेंगे, आपका ये जो विजिट का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको क्लॉक्स के अलग-अलग स्टाइल देखने को मिलते हैं। आप ये कैलेंडर्स हैं, ये वाला कैलेंडर चाहिए या ये वाला स्टाइल चाहिए, ये भी मिल जाएगा। ये क्रोम आ गया, कॉन्टैक्ट्स जिसका शॉर्टकट आपको मिल जाएगा, जैसे कि कुछ फेवरेट कॉन्टैक्ट्स होते हैं तीन चार लोगों के नंबर्स, वो आपको स्क्रीन पे दिख जाएंगे। और ये आपका डिजिटल वेलबींग हो गया कि फ़ोन का स्टैटिक्स, जितना देर आपने फ़ोन चलाया, ये इसी टाइप के। ये एक तरह का क्या होता है ना कि आपके फ़ोन में कुछ एप्लीकेशन होती है, उसका शॉर्टकट होता है कि डायरेक्ट आप उसी पेज पे जाओ, ठीक है। जैसे स्नैपचैट है मेरे फ़ोन में, स्नैपचैट पे मैं कुछ बेस्ट फ्रेंड है मेरे, ये रख लूँगी तो मेरे खाली मैं डायरेक्ट अपने बेस्ट फ्रेंड से चैट कर सकती हूँ, चैट वाले ऑप्शन पे चले जाऊँगी, मैप वाले ऑप्शन पे चली जाऊँगी। तो इनमें से आप कुछ भी शॉर्टकट अपने फ़ोन में रख सकते हैं विजिट के थ्रू, ठीक है। और जैसे कि अभी मैं क्लॉक सेट करना चाहती हूँ, ये वाला विजिट मैं एक सेट कर लूँगी इस वाले पेज पे।
बना लेता हूँ। पकाने के बाद जाते हैं ना जल जाता है।
ये सेट हो गया है, डन पे क्लिक कर देंगे, ये सेट हो गया ना। एक और ऐड कर लेंगे विजिट, मान लो कैलेंडर ही कर लेते हैं, तो इसको ले जाके मैं यहाँ पे सेट कर दूँगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे कैलेंडर का विजिट आ गया। अभी आज सात जून है, आज कुछ नहीं है, लेकिन आने वाले नेक्स्ट टाइम में ट्वेंटी जून को रथ यात्रा है, ये इवेंट बताएगा अब, ठीक है। तो मैं इसको रिमूव कर लूँगी। अब लाते हैं google search bar.
हम्म। कि वहाँ पे भैया मैंने काम छोड़ दिया।
हम्म,
हाँ।
तो इस टाइप से आप यहाँ पे कुछ सेट कर लीजिएगा विजिट वगैरह और रिमूव कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।